प्रथम अध्याय, नारद जी की भक्ति से भेंट कैसे होती है? तो वो शौनक जी जब पूछते हैं तो सूत जी ने बताया कि एक दिन विशालपुरी में चार निर्मल ऋषि सत्संग के लिए आए। वहाँ उन्होंने नारद जी को देखा। तो उन्होंने उन ऋषियों ने नारद से पूछा कि हे हे ब्राह्मण, आपका मुख उदास क्यों है? आप आप इतनी चिंता में क्यों हैं? और इतनी जल्दी जल्दी आप कहाँ जा रहे हैं? और आपका आगमन कहाँ से हो रहा है? इसमें तो आप उस पुरुष के समान व्याकुल जान पड़ते हैं जिसका सारा धन लुट गया हो। आप जैसे आसक्ति रहित पुरुषों के लिए यह उचित नहीं है। इसका कारण बताइए। तब नारद जी ने कहा कि मैं सर्वोत्तम लोक समझकर मतलब सबसे अच्छा लोक समझकर पृथ्वी में आया था। यहाँ पर पुष्कर, प्रयाग, काशी, गोदावरी, हरिद्वार, कुरुक्षेत्र, श्रीरंग और सेतुबंध आदि इतने सारे तीर्थों हैं। मैं इधर उधर विचरता रहा, किंतु मुझे कहीं भी मन को संतोष देने वाली शांति नहीं मिली। इस समय अधर्म के सहायक कलयुग ने सारी पृथ्वी को पीड़ित कर रखा है। अब यहाँ सत्य, तप, दया, दान आदि कुछ भी नहीं है। बेचारे जीव केवल अपना पेट पालने में लगे हुए हैं। हैं, वे असत्य भाषी, आलसी, मंदबुद्धि, भाग्यहीन, उपद्रवग्रस्त हो गए हैं। जो साधु संत कहे जाते हैं वो पूरे पाखंडी हो गए हैं। हैं तो इन्हें ऐसे ही नारद जी बताने लगे कि इस कलयुग में सभी देशवासी बाजारों में अन्न बेचने लगे हैं, ब्राह्मण लोग पैसा लेकर वेद पढ़ाते हैं और स्त्रियाँ वेश्यावृत्ति से निर्वाह करने लगी है। इस तरह कलयुग के दोष देखता और पृथ्वी पर विचरता हुआ मैं यमुना जी के तट पर पहुंचा। वहाँ भगवान श्री कृष्ण की अनेक लीलाएं हो चुकी हैं। मुनिवरों सुनिए, वहाँ एक बड़ा आश्चर्य देखा। वहाँ एक युवती को मैंने देखा, बड़े दुखी मन से बैठी थी। उसके पास दो वृद्ध पुरुष अचेत अवस्था में जोर जोर से सांस ले रहे थे। वह तरुणी उनकी सेवा करते हुए कभी उनके चेत कराने का प्रयत्न करती, कभी उनके आगे रोने लगती। वह अपने शरीर के रक्षक परमात्मा को दसों दिशाओं में देख रही थी। उसके चारों ओर सैकड़ों स्त्रियां उसे पंखा झल रही थी और बार बार समझाती थी। दूसरे ये सब चरित्र देखकर मैं कुतूहलवश उसके पास चला गया। मुझे देखकर वह युवती खड़ी हो गई और बड़ी व्याकुल होकर कहने लगी। उस युवती ने कहा, महात्मा जी, आप क्षण भर जरा रुक जाइए, मेरी चिंता को नष्ट कर दीजिए। आपका दर्शन तो संसार के सभी पापों को सर्वथा नाश कर देने वाला है। आपके वचनों से मेरे दुख की बहुत बड़ी कुछ शांति हो जाएगी। मनुष्य बड़ा मनुष्य जब बड़ा भाग्य उदय, मनुष्य का जब बड़ा भाग्य उदय होता है तभी आपके दर्शन हुआ करते हैं। तब नारद जी कहते हैं कि मैंने उस स्त्री से तब पूछा कि हे स्त्री, तुम कौन हो देवी? ये दोनों पुरुष तुम्हारे क्या होते हैं और तुम्हारे ये कमल नयनी देवियां, तो कमल नयनी देवियां कौन है तुम्हारे पास जो तुम्हें अपने सब विस्तार से दुख का कारण बताओ। तो उस युवती ने कहा, उस देवी ने कहा, मेरा नाम भक्ति है, ये ज्ञान और वैराग्य नामक मेरे पुत्र हैं। समय के फेर से ये ऐसे जर्जर हो गए हैं। ये देवियां गंगा जी आदि नदियां हैं, ये सब मेरी सेवा करने के लिए ही आई हैं। इस प्रकार साक्षात देवियों को द्वारा सेवित होने पर भी मुझे सुख शांति नहीं है। तपोधन, अब ध्यान देकर मेरा वृत्तांत सुनिए। मेरी कथा वैसे तो प्रसिद्ध है, फिर भी उसे सुनकर आप मुझे शांति प्रदान करें।
उन्होंने कहा कि घोर कलयुग के प्रभाव से पाखंडियों ने मुझे अंग भंग कर दिया। चिरकाल तक ये अवस्था रहने के कारण मैं अपने पुत्रों के साथ दुर्बल और निस्तेज हो गई हूँ और जब से मैं वृंदावन आई हूँ तब से पुनः परम सुंदरी रूपवती नवयुवती हो गई हूँ, किंतु सामने पड़े हुए दोनों मेरे पुत्र थके मादे दुखी हो रहे हैं। अब मैं यह स्थान छोड़कर कहीं और जाना चाहती हूँ। ये दोनों बूढ़े हो गए हैं, इसी दुख से मैं दुखी हूँ। मैं तरुणी और ये दोनों मेरे पुत्र बूढ़े क्यों हैं? हम तीनों साथ साथ रहने वाले, फिर यह विपरीतता क्यों? होना तो यह चाहिए कि माता बूढ़ी और पित और पुत्र तरुण। इससे मैं आश्चर्यचकित चित्त से अपनी इस अवस्था पर शोक करती हूँ। आप परम बुद्धिमान ये एवं योग निधि हैं, इसका क्या कारण हो सकता है बताइए। नारद जी ने सुना, उनको अपने ज्ञान से उनके हृदय में पूरे दुख का कारण उनको समझ में आ गया। फिर उन्होंने कहा, नारद जी ने कहा, एक क्षण में उनको जानकर बोला कि देवी सावधान होकर सुनो, इससे ये कलयुग है, इससे इस समय सदाचार, योग योग मार्ग, तप आदि सभी लुप्त हो गए हैं। लोग शठता और दुष्कर्म में लगकर अधासुर बन रहे हैं। संसार में जहाँ देखो वहाँ सत्पुरुष दुख से मिलान है और दुष्ट दुखी सुखी हो रहे हैं। इस समय जिस बुद्धिमान पुरुष का धैर्य बना रहे वही बड़ा ज्ञानी और पंडित है। पृथ्वी क्रमशः प्रतिवर्ष शेष जी के लिए भार रूप होती जा रही है। अब यह छूने योग्य तो क्या देखने योग्य भी नहीं रह गई है और इसे न इसमें कहीं मंगल दिखाई देता है। अब किसी को पुत्रों के साथ तुम्हारा दर्शन भी नहीं होता। विषय अनुराग के कारण अंधे बने हुए बने हुए जीवों से उपेक्षित होकर तुम जर्जर हो रही हो। वृंदावन के संयोग से तुम फिर नवीन तरुणी हो गई हो। अतः यह वृंदावन धाम धन्य है जहाँ भक्ति सर्वत्र नृत्य कर रही है। परंतु तुम्हारे दोनों पुत्रों का यहाँ कोई ग्राहक नहीं है, इसलिए इनका बुढ़ापा नहीं छूट रहा है। यहाँ इनको कुछ आत्मसुख की प्राप्ति होने के कारण ये सोते से जान पड़ रहे हैं। भक्ति ने कहा कि हे हे भगवान, हमें आ, मार्ग दिखाइए, हम कैसे मतलब अपने बच्चों को सही करें, हमारी इस दुख को दूर करिए। नारद जी ने बोले कि तुमने पूछा है तो सुनो प्रेम से कल्याणी, मैं तुम्हें सब बताऊंगा। जिस दिन भगवान श्री कृष्ण इस भूलोक कर छोड़कर अपने परधाम को चले गए, उसी दिन से यहाँ संपूर्ण साधनों में बाधा डालने वाली कली डालने वाला कलयुग आ गया। और दिग्विजय के समय राजा परीक्षित की दृष्टि पड़ने पर कलयुग दीन के समान उनकी शरण में आया। भ्रमर के समान सारग्राही राजा ने यह निश्चय किया कि इसका वध मुझे नहीं करना है, क्योंकि जो फल तपस्या, योग एवं समाधि से भी नहीं मिलता, कलयुग में वही फल श्री हरि कीर्तन से ही भली भांति मिल जाता है। इसीलिए राजा ने उसको कली को खत्म नहीं किया। और इस समय लोगों के कुकर्म में प्रवृत्त होने के कारण सभी वस्तुओं का सार निकल गया और पृथ्वी के सार से पदार्थ बीजहीन भूमि के समान हो गए हैं। ब्राह्मण केवल अन्न धान धान आदि के लोभ में घर घर में जाकर उनको भगवत की कथा सुनाने लगे हैं, इसलिए कथा का सार चला गया है। तीर्थों में नाना प्रकार के अत्यंत घोर कर्म करने वाले नास्तिक और नारकी पुरुष भी रहने लगे, इसलिए तीर्थों का प्रभाव भी जाता रहा है। जिनका चित्त निरंतर काम, क्रोध, महान लोभ और तृष्णा से तप्त रहता है, वे ही तपस्या का ढोंग करते हैं। हैं इस तरह की सब बताते हुए नारद जी ने कहा किस प्रकार जगह जगह सभी वस्तुओं का सार लुप्त हो गया है। तब भक्ति ने कहा कि हे हे भ, हे भ, हे भगवान देवर्षि, आप धन्य हैं। मेरा बड़ा सौभाग्य था जो आपका समागम हुआ। संसार में साधुओं का दर्शन ही समस्त सिद्धियों का परम कल्याण है। ध्रुव ने भी आपको आपकी कृपा से ही ध्रुव प्राप्त किया था। आप सर्वमंगलमय और साक्षात ब्रह्मा जी के पुत्र हैं। मैं आपको नमस्कार करती हूँ। हैं तो फिर जो है नारद जी ने उनको अब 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 दूसरा अध्याय शुरू होता है। हम तीनों अध्याय के एक साथ करके जल्दी जल्दी सुना दे रहे हैं। भक्ति का दूर करने के लिए नारद जी ने क्या उद्योग किया, ये दूसरा अध्याय है। नारद जी बहुत परेशान रहने लगे कि हम इनको कैसे इनके इनका दुख दूर करें कि इनको दोनों बेटों को हम कैसे वो कर दें। ए, ए, तो नारद जी जब कलयुग में तुम्हारी दासी, हाँ नहीं, नारद जी ने कहा, बोले कि तुम व्यर्थ ही अपने को खेद में डाल रही हो। अरे तुम इतनी चिंतातुर क्यों हो? भगवान श्री कृष्ण के चरण कमलों का चिंतन करो, उनकी कृपा से तुम्हारा सारा दुख दूर हो जाएगा। जिन्होंने कौरवों के अत्याचारों से द्रौपदी की रक्षा की थी और गोप सिंदरियों का सनात किया था, वे श्री कृष्ण कहीं चले थोड़े नहीं गए। फिर तुम तो भक्ति और सदा उन्हें प्राणों से भी प्यारी हो। तुम्हारे बुलाने पर तो भगवान नीचों के घरों में भी चले जाते हैं। सत्य, त्रेता और द्वापर इन तीन युगों में ज्ञान और वैराग्य मुक्ति के साधन थे, किंतु कलयुग में तो केवल भक्ति ही ब्रह्मास युग मोक्ष की प्राप्ति कराने वाली है। यह सोचकर परमानंद चिमूर्ति ज्ञान स्वरूप श्रीहरि ने अपना सत्व स्वरूप तुम्हें रचा है। तुम साक्षात श्री कृष्णचंद्र की प्रिया और परम सुंदरी हो। एक बार जब तुम हाथ जोड़कर पूछ रही थी कि मैं क्या करूं, तब भगवान ने तुम्हें यही आज्ञा दी थी कि मेरे भक्तों का पोषण करो। तुमने भगवान की वह आज्ञा स्वीकार कर ली। इससे तुम पर श्रीहरि बहुत प्रसन्न हुए और तुम्हारी सेवा करने के लिए मुक्ति को तुम्हें दासी के रूप में दिया और इन ज्ञान वैराग्यों को पुत्रों के रूप में दिया। तुम अपने साक्षात स्वरूप से वैकुंठ धाम में ही भक्तों का पोषण करती हो। भूलोक में तुम उनके पुष्टि के लिए केवल छाया रूप धारण करती हो। तब तुम मुक्ति, ज्ञान और वैराग्य उसको साथ लिए पृथ्वी तल पर आई और सतयुग से द्वापर पर्यंत बड़े आनंद से रही। कलयुग में तुम्हारी दासी मुक्ति पाखंड रूप रोग से पीड़ित होकर क्षीण होने लगी थी, इसलिए वह तो तुरंत ही तुम्हारे आज्ञा से वैकुंठ लोक कर चली गई। इस लोक में भी तुम्हारे स्मरण करने से ही वह आती और फिर चली जाती, किंतु इन ज्ञान वैराग्य को तुमने पुत्र मानकर अपने पास ही रख छोड़ा है। फिर भी कलयुग में इनकी उपेक्षा होने के कारण तुम्हारी ये पुत्र उत्साहहीन और वृद्धि हो वृद्ध हो गए हैं। फिर भी तुम चिंता मत करो, मैं इनके नवजीवन का उपाय सोचता हूँ। और उन्होंने उसको ढांढस दिया कि कली के समान कोई भी युग नहीं है, इस युग में मैं तुम्हें घर घर में प्रत्येक पुरुष के हृदय में स्थापित कर दूंगा। जिनके हृदय में भक्ति महारानी का निवास है, उन्हें प्रेत, पिशाच, राक्षस या दैत्य आदि स्पर्श करने में भी समर्थ नहीं हो सकते। भगवान तप, वेदाध्ययन, ज्ञान और कर्म आदि किसी भी साधन वश से नहीं, साधन से वश में नहीं किए जा सकते, केवल भक्ति से ही वशीभूत होते हैं। इसमें श्री गोपीजन प्रमाण है। हम्म, मनुष्यों का सहस्त्रों जन्मों के पुण्य प्रताप से भक्ति में अनुराग होता है। कलयुग में केवल भक्ति, केवल भक्ति ही सार है। भक्ति से तो साक्षात श्री कृष्ण चंद्र सामने उपस्थित हो जाते हैं।
जो लोग भक्ति से द्रोह करते हैं वे तीनों लोकों में दुखी दुख पाते हैं। पूर्व काल में भक्त का तिरस्कार करने वाले दुर्वासा ऋषि को बड़ा कष्ट उठाना पड़ा। बस तीर्थ, व्रत, योग, यज्ञ, ज्ञान चर्चा आदि बहुत से साधनों की कोई आवश्यकता नहीं है, एकमात्र भक्ति ही मुक्ति देने वाली है। इस प्रकार नारद जी के निर्णय किए हुए अपने महात्म्य को सुनकर भक्ति के सारे अंग पुष्ट हो गए और वो उनसे कहने लगी, नारद जी आप धन्य हैं, आपकी मुझमें निश्चल प्रीति है, मैं सदा आपके हृदय में रहूँगी, कभी आपका छोड़कर नहीं जाऊँगी। साधु आप बड़े कृपालु हैं, आपने क्षण भर में मेरा सारा दुख दूर कर दिया, किंतु अभी मेरे पुत्रों में चेतना नहीं आई है, आप इन्हें शीघ्र ही सचेत कीजिए, जगा दीजिए। भक्ति के वचन सुनकर नारद जी को बड़ी करुणा आई और वो हाथ जोड़कर उन लोगों को हिलाने लगे, डुलाने लगे, उनको ज्ञान वैराग कह के उठाने लगे, बहुत उनके साथ मतलब गीता सुनाया, जो जो नारद जी कर सकते थे सब कुछ करने लगे, पर वो उनके ज्ञान और वैराग्य नहीं उठे। उसी समय आकाशवाणी हुई कोई नारद जी के सामने और उनको कहा कि, कि तुम दुख मत करो नारद, ये तुम्हारा उद्योग निसंदेह सफल होगा, इसके लिए तुम एक सत्कर्म करो और वह कर्म तुम्हें संत शिरोमणि महानुभाव लोग बताएँगे, मतलब ऋषि मुनि लोग बताएँगे कि उसका अनुष्ठान कैसे करते हैं और, और क्या करना चाहिए। क्षण भर में इनकी नींद और वृद्धावस्था चली जाएगी तथा सर्वत्र भक्ति का प्रसार होगा। यह आकाशवाणी सभी वहाँ सभी को साफ साफ सुनाई दी। इससे नारद जी को बड़ी विस्मय हुई और वो बस वो जानने लगे कि वो भाव क्या था, उसका मतलब क्या था, हम कैसे क्या करें। नारद जी को समझ में नहीं आ रहा था। नारद जी आगे बढ़ने गए, अपना सारा कुछ करते गए, बहुत सारे ऋषि मुनि मिले, उनसे भी नारद जी पूछने लगे। अब तो बहुत हल्ला हो गया त्रिलोक में पूरा कि आश्चर्यजनक हाहाकार मच गया था कि आपस में लोग कानाफूसी करने लगे थे कि अरे भाई कोई आकाशवाणी हुई है, लेकिन वो उसमें क्या करना है कि ये ज्ञान वैराग्य जीवित हो जाए, किसी को मालूम नहीं है। नारद जी बहुत चिंता में हो गए थे। फिर बद्री वन में गए और जब वहाँ ज्ञान वैराग्य की जगह के वहाँ उन्होंने निश्चय किया कि मैं तप करूँगा। उसी समय उन्हें अपने सामने करोड़ों सूर्यों के समान तेजस्वी सनकादि मुनीश्वर दिखाई दिए। उन्हें देखकर वे मुनिश्रेष्ठ कहने लगे, नारद जी ने कि महात्मा, इस समय बड़े भाग्य से मेरा आप लोगों के साथ समागम हुआ है, आप मुझ पर कृपा करके शीघ्र वह साधन बताइए कि ये ज्ञान और वैराग्य कैसे जीवित होंगे। आप बुद्धिमान हैं, मैं बड़ा परेशान हूँ, मुझे कोई रास्ता नहीं मिल रहा है। तब ये वो बोले, सनकादि बोले कि आकाशवाणी जिसके विषय में कहा है वो कौन सा साधन है, मैं बताता हूँ कि क्या करना चाहिए। कि तब उन्होंने कहा कि भक्ति, ज्ञान और वैराग्य को सुख मिल सकता है ये भागवत करने से, आप चिंता न करें और वह इसका फल मैं आपको बताता हूँ। हैं, आप अभी जो है आप भगवान के भक्त के लिए तो भक्ति की सम्यक स्थापना करना सदा उचित ही है, ये बताया उन्होंने। फिर कहा कि अभी तक भगवान की प्राप्ति करने वाला मार्ग तो गुप्त ही रहा है, उसका उपदेश करने वाला पुरुष प्रायः भाग्य से ही मिलता है, इसीलिए आकाशवाणी में वो बातें गुप्त रखी गई थी। आपको आकाशवाणी ने जिस सत्कर्म का संकेत किया है उसे हम बतलाते हैं, आप प्रसन्न और समा समाहिचित होकर सुनिए।
उन्होंने बताया ऋषि ने कि पंडितों ने ये ज्ञान को ही, ज्ञान या को ही सत्कर्म का सूचक माना है। श्रीमद्भागवत का परायण है, जिसका गान शुकादि महानुभावों ने किया है। उसके शब्द सुनते ही भक्ति, ज्ञान और वैराग्य को बड़ा बल मिलेगा। इससे ज्ञान वैराग्य का कष्ट मिट जाएगा और भक्ति को आनंद मिलेगा। सिंह की गर्जना सुनकर जैसे भेड़िए भाग जाते हैं, उसी प्रकार श्रीमद्भागवत की ध्वनि से कलयुग के सारे दोष नष्ट हो जाते हैं। तब प्रेम रस प्रवाहित करने वाली भक्ति ज्ञान और वैराग्य को साथ लेकर प्रत्येक घर और व्यक्ति के हृदय में क्रीड़ा करेगी। हम्म तो मैं, नारद जी ने कहा कि मैंने वेदों की ध्वनि की और गीता पाठ करके जगाया, तब वो नहीं जगे, फिर ये कैसे इससे जग जाएँगे? बड़े नारद जी बड़ा चिंतामग्न थे, क्योंकि बहुत वो बहुत देर से प्रयास कर रहे थे। तो इस फिर उन्होंने बोला कि जिस प्रकार रस पृथ्वी की जड़ से लेकर शाखा शाखार्घ पर्यंत रहता है, किंतु स्थिति में उसका आस्वादन नहीं किया जा सकता। जैसे मतलब फल वृक्ष में लगा रहता है और वृक्ष में लगे लगे फल को हम नहीं खा, उसका स्वाद नहीं ले सकते जब तक कि हम फल को वृक्ष से तोड़ के अलग ना ले आए। ऐसे ही इसी प्रकार ये भक्ति है, भागवत है। जैसे एक और था कि दूध में जैसे घी रहता है, किंतु उसका वह हमें दूध में घी का स्वाद नहीं पता चलता है जब तक हम घी को अलग नहीं कर लेते, तब दूध का स्वाद और घी का स्वाद अलग अलग मिलता है। उसी प्रकार ये भागवत है, ऐसे ही यह भागवत की कथा है, यह भागवत पुराण वेदों के समान है। श्री व्यास देव जी ने इसे भक्ति, ज्ञान और वैराग की स्थापना के लिए प्रकाशित किया है, हैं? और आपको उन्हें शोक और दुख का विनाश करने वाले श्रीमद्भागवत भागवत पुराण ही सुनाना चाहिए। महानुभावों, आपका दर्शन जीवन संपूर्ण पापों को तत्काल नष्ट कर देता है। जब अनेकों जन्मों के संचित पुण्य पुंज का उदय होने से मनुष्य को सत्संग मिलता है, तब वह उसके अज्ञान जहित अज्ञान जनित मोह मद रूप अंधकार का नाश करने के लिए कर, करके विवेक उदय होता है। ये था दूसरा अध्याय और हम ये तीसरा अध्याय भी इसी में मिला दे रहे हैं, भक्ति के कष्ट की निवृत्ति। तो फिर नारद जी भक्ति को बोलते हैं कि भक्ति, मैं भक्ति, ज्ञान और वैराग को स्थापित करने के लिए प्रयत्न पूर्वक सुखदेव जी के कहे हुए भागवत शास्त्र की कथा द्वारा उज्जवल ज्ञान यज्ञ करूंगा। और नारद जी अब अपने उसमें ज्ञान यज्ञ करने में लग गए। वहाँ सुनहले कमलों के सुगंध आया। हाँ, तो उन्होंने नारद जी ने पूछा हम कहाँ जाके करें, तो सनकादि जी ने बोला कि आप बड़े विनीत और विवेकी हैं, सुनिए हम आपको ये सब बताते हैं। हरिद्वार के पास आनंद नाम का एक घाट है, वहाँ अनेकों ऋषि रहते हैं तथा देवता और सिद्ध लोग भी उसका सेवन करते हैं। भांति भांति के वृक्ष और लताओं के कारण वहाँ बड़ा सघन है, वहाँ बड़ी कोमल नवीन बालू बिछी हुई है, हैं? हर समय सुनहले कमलों की सुगंध आया करती है और जीवों के चित्त में वैर भाव नहीं है वहाँ पर। हम्म, और वहाँ बिना किसी विशेष प्रयत्न के ही ज्ञान यज्ञ आरंभ कर दीजिए। उस स्थान पर कथा में अपूर्व रस का उदय होगा। भक्ति भी अपनी आंखों के सामने निर्बल और जर्जर अवस्था में पड़े हुए ज्ञान और वैराग को साथ लेकर वहाँ आ जाएगी, क्योंकि जहाँ भी श्रीमद्भागवत की कथा होती है वहाँ ये भक्ति आदि अपनी अपने आप पहुँच जाते हैं। वहाँ कानों में कथा के शब्द पढ़ने से ये तीनों तरुण हो जाते हैं।
तरुण हो जाएँगे। तो खैर वो सब नारद जी करने लगे और वहाँ सभी देवता मतलब जो जो भगवत कथा के रसिक विष्णु भक्त थे, सभी लोग श्रीमद् भगवत का पान करने के लिए सबसे आगे दौड़ दौड़ कर आने लगे हैं। और वो अरे दत्तात्रेय पिप्पलाद मतलब बहुत सारे नाम हैं, हम कैसे लें कि ये लोग आने, गंगा आदि नदियाँ, पुष्कर आदि सरोवर, कुरुक्षेत्र आदि समस्त क्षेत्र, सारी सब लोग वहाँ पर आ गए। जो लोग अपने गौरव के कारण नहीं आए, महर्षि भृगु ने समझा बुझा कर ले आए हैं। कुछ लोग अपने पुष्पक विमान पर भी आ गए। कथा तब सुनने के लिए दीक्षित होकर श्री कृष्ण पणायर सनकादि नारद जी के देव श्रेष्ठ आसन पर विराजमान हुए। उस समय सभी श्रोताओं ने उनकी वंदना की है। श्रोताओं में वैष्णव, विरक्त, संन्यासी, ब्रह्मचारी सभी लोग बैठे थे। एक और ऋषिगण, दूसरे ओर देवता और तीसरे उपनिषद आदि लोग बैठे हुए थे। हैं, कोई कोई देव तो विमानों पर चढ़कर आया है। सही बात है, जो कल्प वृक्ष के पुष्पों की वर्षा करने लगे उनके ऊपर। इस प्रकार पूजा समाप्त होने पर सब लोग एकाग्रचित हो गए और सब लोग उनकी नारद जी के मुख से ये कहानी सुन सुनने लगे। संसार में श्रीमद् भागवत की कथा का मिलना बड़ा ही कठिन है। जब करोड़ों जन्मों का पुण्य होता है तभी इसकी प्राप्ति होती है। और फिर जिस समय सनकादि मुनीश्वर इस प्रकार सप्ताह श्रवण की महिमा का बखान कर रहे थे, उस सभा में एक बड़ा आश्चर्य हुआ है। उस बताते हैं सूत जी कि मैं तुम्हें बताता हूँ शौनक सुनो। वहाँ तरुण अवस्था को प्राप्त हुए अपने दोनों पुत्रों के साथ को साथ लिए विशुद्ध प्रेम स्वरूपा भक्ति बार बार श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारे हे नाथ नारायण वासुदेवा आदि भगवान नामों का उच्चारण करती हुई अकस्मात प्रकट हो गई। सभी सदस्यों ने देखा कि परम सुंदरी भक्ति रानी भागवत के अर्थों का आभूषण पहने वहां पधारी। मुनियों की उस सभा में उस समय यह तर्क वितर्क करने लगे कि ये यहाँ कैसे आई, कैसे प्रविष्ट हुई। तब सनकादि ने कहा, ये भक्ति देवी अभी भी कथा के अर्थ से निकली हैं। उनके ये वचन सुनकर भक्ति ने अपने पुत्रों समेत अत्यंत विनम्र होकर सतकुमार जी से कहा, मैं कलयुग में नष्ट प्राय हो गई थी, आपने कथा अमृत से सींच कर मुझे फिर से हृष्ट पुष्ट कर दिया। अब आप यह बताइए कि मैं कहाँ रहूं। यह सुनकर सनकादि ने कहा कि तुम भक्तों को भगवान रूप का स्वरूप प्रदान करने वाली, अनन्य प्रेम का संपादन करने वाली और संसार रोग को निर्मूल करने वाली हो। अतः तुम धैर्य धारण करके नित्य निरंतर विष्णु भक्तों के हृदयों में ही निवास करो। ये कलयुग के दोष भले ही सारे संसार पर अपना प्रभाव डालें, किंतु वहां तुम पर इनकी दृष्टि भी नहीं पड़ सकेगी। इस प्रकार उनकी आज्ञा पाते ही भक्ति तुरंत भगवान भक्तों के हृदय में जा बसी। जिनके हृदय में एकमात्र श्री हरि की भक्ति निवास करती है, वे त्रिलोकी में अत्यंत निर्धन होने पर भी परम धन्य है, क्योंकि इस भक्ति की डोरी से बंध कर तो साक्षात भगवान भी अपना परम धाम छोड़कर उनके हृदय में आकर बस जाते हैं। भूलोक में यह भागवत साक्षात पर ब्रह्म का विग्रह है। हम इनकी महिमा कहाँ तक वर्णन करें। इसका आश्रय लेकर इसे सुनाने से तो सुनने और सुनाने वालों दोनों की ही भगवान श्री कृष्ण की समता प्राप्त हो जाती है। अतः इसे छोड़कर अन्य धर्मों से क्या प्रयोजन। ये हमने तीन अध्यायों को एक में करके छोटा छोटा बना के, कुछ गलतियां भी हो गई होंगी, हमको क्षमा चाहेंगे, तो हमने एक साथ बना दिया कि कैसे ज्ञान और वैराग्य को चेतना है और नारद जी का भक्ति से कैसे कैसे मुलाकात हुई। और इसमें ये भी छोटा सा वृत्तांत है कि जब राजा परीक्षित को।
वो ये कहानी सुनाते हैं सुखदेव जी, भागवत सुनाते हैं, तो देवता लोग बड़े चालू थे। देवताओं तो हर समय चालाकी में रहते थे ना, तो वो अमृत कलश लेके आ गए हैं उनके पास, सुखदेव जी के पास, और उन्होंने कहा उनसे कि आप राजा परीक्षित को ये अमृत दे दीजिए, वो पीने में व्यस्त रहेंगे, तब तक आप हम लोगों को कथा सुना दीजिए। तो सुखदेव जी तो बहुत ज्ञानी थे, चूँकि व्यास जी के बेटे थे, तो सुखदेव जी ने मन ही मन में हंसा कि हैं ये तो इसके लायक ही नहीं है, ये देवता लोग इस भागवत के लायक ही नहीं है। उन्होंने उन, उनको इनकी बातों को अनसुनी कर दी और उनको कथा भी नहीं सुनाया, वे लौट गए और वो राजा परीक्षित को कथा सुनाए। तो इतना बड़ा इस भागवत का महात्म्य है कि देवता भी सुनने को तरसते हैं। आज श्रीमद्भागवत का चौथा अध्याय शुरू होता है। इसमें गोकर्ण का उपाख्यान बताया गया है। तो ये यहाँ से शुरू होता है, जब भक्ति उसमें प्रवेश कर गई तो वैसा दृश्य देखकर जहाँ सब लोग भजन कीर्तन कर रहे थे, सूत जी बताने लगे कि उस समय अपने भक्तों के चित्त में अलौकिक भक्ति का प्रादुर्भाव हुआ देखकर भगवत वत्सल भगवान अपना धाम छोड़कर वहाँ आ गए। कृष्ण जी को इतना अच्छा लगा, वो वहाँ पर वहीं चले आए जहाँ सब लोग गा बजा रहे थे। तो प्रभु प्रभु के प्रकट होते ही चारों ओर जय हो जय हो की ध्वनि होने लगी। उस सभा में जो लोग बैठे थे उन्हें अपने देह, गेह और आत्मा की भी कोई सुधि न रही। उनकी ऐसी तन्मयता देखकर नारद जी कहने लगे कि मुनिश मुनिश मुनीश्वरगण, आज सप्ताह श्रवण की मैंने यह बड़ी ही अलौकिक महिमा देखी। यहाँ तो बड़े बड़े मूर्ख, दुष्ट और पशु पक्षी भी हैं, वे सभी अत्यंत निष्पाप हो गए हैं। अतः इसमें संदेह नहीं कि कलिकाल में चित्त की शुद्धि के लिए इस भगवत कथा के समान मर्त लोक में पाप पुंज का नाश करने वाला कोई दूसरा पवित्र साधन नहीं। मुनिवर, आप लोग बड़े कृपालु हैं। आपने संसार के कल्याण का विचार करके यह बिल्कुल निराला ही मार्ग निकाला है। आप कृपया कृपया यह तो बताइए कि इस कथा रूप सप्ताह यज्ञ के द्वारा संसार में और कौन-कौन लोग पवित्र हो जाते हैं। तो जब उन्होंने पूछा नारद जी ने उनसे, सनक से, सनकादि से, तो उन्होंने कहा कि जो लोग सदा तरह तरह के पाप किया करते हैं, निरंतर दुराचार में ही तत्पर रहते हैं और उल्टे मार्गों से चलते हैं तथा जो क्रोधाग्नि जलते रहने वाले कुटिल और काम परायण हैं, वे सभी इस कलयुग में सप्ताह यज्ञ से पवित्र हो जाते हैं। जो सत्य से च्युत माता पिता की निंदा करने वाले, तृष्णा के मारे व्याकुल, आश्रम धर्म से रहित, दम्भी, दूसरों की उन्नति देखकर कुढ़ने वाले और दूसरों को दुख देने वाले हैं, वे भी कलयुग में सप्ताह यज्ञ से पवित्र हो जाते हैं। जो मदिरापान, ब्रह्म हत्या, सुवर्ण की चोरी, गुरु स्त्री गमन और विश्वासघात, ये पांच महापाप करने वाले, छल छद्म परायण, क्रूर, पिशाचों के साथ समान निर्दयी, ब्राह्मणों के धन से पुष्ट होने वाले और व्यभिचारी हैं, वे भी कलयुग में सप्ताह यज्ञ से पवित्र हो जाते हैं। जो दुष्ट आग्रह पूर्वक सर्वदा मन, वाणी या शरीर से पाप करते रहते हैं, दूसरे के धन से पुष्टि होते हैं तथा मन मलिन और दुष्ट हृदय वाले हैं, वे भी कलयुग में सप्ताह यज्ञ से पवित्र हो जाते हैं। तो इसी का एग्जाम्पल देते हुए उन्होंने बताया नारद जी को कि पूर्व काल में तुंगभद्रा नदी के तट पर एक अनुपम नगर बसा हुआ था। वहाँ सभी वर्णों के लोग अपने अपने धर्मों का आचरण करते हुए सत्य और सत्य कर्मों में तत्पर रहते थे। उस नगर में समस्त वेदों का विशेषज्ञ और श्रौत स्मार्त कर्मों में निपुण एक आत्मदेव नामक ब्राह्मण रहता था। वह साक्षात दूसरे के दूसरे सूर्य के समान तेजस्वी था। वह धनी होने पर भी भिक्षाजीवी था, मतलब भिक्षा लेके अपना जीवन पार्जन करता था। उसकी प्यारी पत्नी धुंधुली कुलीन एवं सुंदरी होने पर भी सदा अपनी बात पर अड़ी अड़ अड़ जाने वाली थी। उसे लोगों की बात करने में सुख मिलता था। स्वभाव था क्रूर, प्रायः कुछ न कुछ बकवाद करती रहती थी। गृह कार्य में निपुण थी, कृपण थी और थी झगड़ालू भी। इस प्रकार ब्राह्मण दंपति प्रेम से अपने घर में रहते और विचार करते थे। उनके पास अर्थ और भोग विलास की सामग्री बहुत थी, घर द्वार भी सुंदर थे, परंतु उससे उन्हें सुख नहीं था। जब अवस्था बहुत ढल गई तब उन्होंने संतान के लिए तरह तरह के पुण्य कर्म आरंभ किए और वे दीन दुखियों, गौ, पृथ्वी, सुवर्ण और वस्त्र आदि दान करने लगे। इस प्रकार धर्म मार्ग में उन्होंने अपना आधा धन समाप्त कर दिया तो भी उन्हें पुत्र या पुत्री किसी का भी मुख देखने को न मिला। इसलिए अब वह ब्राह्मण बहुत ही चिंतातुर रहने लगा। एक दिन वह ब्राह्मण देवता बहुत दुखी होकर घर से निकलकर वन को चल दिया। दोपहर के समय उसे प्यास लगी, इसलिए वह एक तालाब पर आया। संतान के अभाव के दुख ने उसके शरीर को बहुत सुखा दिया था, इसलिए थक जाने के कारण जल पीकर वह वहीं बैठ गया। दो घड़ी बीतने पर वहां एक संन्यासी महात्मा आए। जब ब्राह्मण देवता ने देखा कि वे जल पी चुके हैं, तब वह उनके पास गया और चरणों में नमस्कार करके करने के बाद सामने खड़े होकर लंबी लंबी सांसें ले, लेने लगा। संन्यासी ने पूछा, कहो ब्राह्मण देवता, रोते क्यों हो? तुम्हें क्या भारी चिंता है? तुम जल्दी ही मुझे अपने दुख का कारण बताओ। ब्राह्मण ने कहा, महाराज, मैं अपने पूर्व जन्म के पापों से संचित दुख का क्या वर्णन करूं? अब मेरे पितर मेरे द्वारा दी हुई जलांजलि के जल को अपनी चिंता जनित सांस के सांस से कुछ गर्म करके पीते हैं। देवता और ब्राह्मण मेरा दिया हुआ प्रसन्न मन से स्वीकार नहीं करते। संतान के लिए मैं इतना दुखी हो गया हूँ कि मुझे सब सूना ही सूना दिखाई देता है। मैं प्राण त्यागने के लिए यहाँ आया हूँ। संतानहीन जीवन को धिक्कार है, संतानहीन गृह को धिक्कार है, संतानहीन धन को धिक्कार है और संतानहीन कुल को धिक्कार है। मैं जिस गाय को पालता हूँ वह भी सर्वथा बांझ हो जाती है। जो पेड़ लगाता हूँ उस पर भी फल फूल नहीं लगते। मेरे घर में जो फल आता है वह भी बहुत जल्दी सड़ जाता है। जब मैं ऐसा अभागा और पुत्रहीन हूँ तब इस जीवन को ही रखकर मुझे क्या करना है। यूँ कहकर वो ब्राह्मण दुख से व्याकुल हो उन संन्यासी महात्मा के पास फूट फूट कर रोने लगा। तब उन यतिवर हृदय में बड़ी करुणा उत्पन्न हुई। वो योगनिष्ठ थे, उन्होंने उसके ललाट की रेखाएं देखकर सारा वृत्तांत जान लिया और फिर उसे विस्तार पूर्वक कहने लगे। संन्यासी ने कहा, ब्राह्मण देवता, इस प्रजापति का मोह त्याग तो कर्म की गति प्रबल है, विवेक का आश्रय लेकर संसार की वासना छोड़ दो। विप्रवर सुनो, मैंने तुम्हें इस समय तुम्हारा प्रारब्ध देखकर निश्चय किया है कि सात जन्म तक तुम्हारे कोई संतान किसी प्रकार नहीं हो सकती। पूर्व काल में राजा सगर एवं अंग को संतान के कारण दुख भोगना पड़ा था। ब्राह्मण, अब तुम कुटुंब की आशा छोड़ दो, संन्यास में ही सब प्रकार का सुख है। ब्राह्मण ने कहा, महात्मा जी, विवेक से मेरा क्या होगा? मुझे तो बलपूर्वक पुत्र दीजिए, नहीं तो मैं अपने सामने ही शोक मूर्छित होकर अपने प्राण त्यागता हूँ।
जिसमें पुत्र स्त्री आदि का सुख नहीं है, ऐसा संन्यास तो सर्वथा नीरस ही है। लोक में सरस तो पुत्र पौत्र आदि से भरा पूरा गृह आश्रम ही है। ब्राह्मण का ऐसा आग्रह देखकर उन तपोधन ने कहा, विधाता के लेख को मिटाने का हट करने से राजा चित्रकेतु को बड़ा कष्ट उठाना पड़ा था। इसलिए दैव जिसके उद्योग को कुचल कुचल देता है, उस पुरुष के समान तुम्हें भी पुत्र से सुख नहीं मिलेगा। ये बात सुनो सब लोग, मतलब उन्होंने कहा कि तुम्हें पुत्र से सुख नहीं मिलेगा, तुमने तो बड़ा हट पकड़ रखा है और अर्थी के रूप में तुम मेरे सामने उपस्थित हो, ऐसी दशा में मैं तुमसे क्या कहूँ। जब महात्मा जी ने देखा कि यह किसी प्रकार अपना आग्रह नहीं छोड़ता, तब उन्होंने उसे एक फल देकर कहा, इसे तुम अपनी पत्नी को खिला देना, इससे उसके एक पुत्र होगा। तुम्हारी स्त्री को एक साल तक सत्य, शौच, दान, दया और एक समय ही एक अन्न खाने का नियम रखना चाहिए। यदि वह ऐसा करेगी तो बालक बहुत शुद्ध स्वभाव वाला होगा। यूँ यूँ कहकर वे योगी राज चले गए और ब्राह्मण अपने घर लौट आया। वहां आकर उसने वह फल अपनी स्त्री के हाथ में दे दिया और स्वयं कहीं चला गया। उसकी स्त्री तो कुटिल स्वभाव की थी ही, वह रो रो कर अपनी एक सखी से कहने लगी, सखी मुझे तो बड़ी चिंता हो गई है, मैं तो यह फल नहीं खाऊंगी, फल खाने से गर्भ रहेगा और गर्भ से पेट बढ़ जाएगा, फिर कुछ खाया पिया नहीं जाएगा, इससे मेरी शक्ति क्षीण हो जाएगी, तब पता घर घर का धंधा कैसे होगा, और दैववश यदि कहीं गांव में डाकुओं का आक्रमण हो गया तो गर्भिणी स्त्री कैसे भागेगी, यह शुकदेव जी की तरह यह गर्भ ही पेट में ही रह गया तो इसे बाहर कैसे निकाला जाएगा, और कहीं प्रसव काल के समय वह टेढ़ा हो गया तो फिर प्राणों से ही हाथ धोना पड़ेगा, यो भी प्रसव के समय बड़ी भयंकर पीड़ा होती, मैं सुकुमारी भला यह सब कैसे सहूंगी, मैं जब दुर्बल पड़ जाऊंगी तब ननद रानी आकर घर का सब सब मेरा माला मा, माल मता समेट ले जाएगी और मुझसे जो सत्य शौच आदि नियमों का पालन भी कठिन हो, हो पड़ता है। जो स्त्री बच्चा जनती है उसे उस बच्चे के लालन पालन में बड़ी कष्ट होता है। मेरे विचार से तो वध्या विधवा बंध्या मतलब बांझ या विधवा स्त्री ही सुखी है। ऐसा वो तरह तरह के बात करने के लिए वो अपने उनसे सखी से कहने लगी और उसने फल नहीं खाया। जब उसके पति ने पूछा तो कहा, कह दिया हाँ खा ली। फिर एक दिन उसकी बहन अपने आ, आप ही उसके घर आई। तब उसने अपनी बहन को सारा वृत्तांत कहा कि मेरे मन में इसकी बड़ी चिंता है, मैं इस दुख के कारण दिनों दिन दुबली हो रही हूँ, बहन मैं क्या करूँ। बहन ने कहा मेरे पेट में बच्चा है, प्रसव होने पर वह बालक मैं तुम्हें दे दूंगी, तब तक तुम गर्भवती के समान घर में गुप्त रूप से सुख से रह, तू मेरे पति को कुछ धन दे देगी तो वह तुझे अपना बालक दे देंगे। यह इसकी बड़ी बहन ने कहा कि वो अपना बच्चा इसको दे देगी और इसके बदले तुम मेरे पति को पैसा दे देना है। हम ऐसी युक्ति करेंगी कि जिसमें सब लोग यही कहें कि इसका बालक छह महीने का होकर मर गया। मतलब उसकी बहन ये कह रही कि हम लोग ऐसा कुछ प्लान करेंगे कि लोगों को लगेगा कि मेरा बच्चा छह महीने का होकर मर गया और हम अपना बच्चा तुमको दे देंगे और फिर मैं तेरे घर में आकर उस बालक का लालन पोषण करती रहूंगी। इस समय तो इस समय इसकी जांच करने के लिए यह फल गौ को खिला दे। ब्राह्मणी ने स्त्री स्त्री स्वभाववश जो जो उसकी बहन ने कहा था वैसे ही किया। वो फल उसने अपने यहाँ के गाय को खिला दिया। इसके पश्चात समयानुसार जब उस स्त्री के पुत्र हुआ तब उसके पिता ने चुपचाप लाकर उसे धुंधली को दे दिया।
और धुंधली वही ब्राह्मण की पत्नी जो दुष्ट वाली थी तो धुंधली को दे दिया और उसने आत्मदेव को सूचना दे दी कि मेरे सुखपूर्वक बालक हो गया। इस प्रकार आत्मदेव के पुत्र हुआ सुनकर सब लोगों को बड़ा आनंद हुआ। ब्राह्मण ने उसका जात कर्म संस्कार करके ब्राह्मणों को दान दिया और उसके द्वार पर गाना बजना सब अनेक प्रकार के मांगलिक कार्य होने लगे। धुंधली ने अपने पति से कहा, मेरे स्तनों में दूध नहीं है, फिर गौ आदि कैसे अन्य जीव के दूध से मैं इस बालक का किस प्रकार पालन करूँगी? मेरी बहन के अभी बालक हुआ है, वह मर गया है, उसे बुलाकर अपने यहाँ रख लें तो वह आपके इस बच्चे का पालन पोषण कर लेगी। तब पुत्र की रक्षा के लिए आत्मदेव ने वैसा ही किया तथा माता धुंधली ने उस बालक का नाम धुँधुकारी रख दिया। इसके बाद तीन महीने बीतने पर उस गौ के भी एक मनुष्यकार बच्चा हुआ। उस गाँव के भी एक गैया को भी एक बच्चा हुआ। वो बड़ा सुंदर, दिव्य, निर्मल तथा सोने की तरह कांति वाला था। उसे देखकर ब्राह्मण देवता को बड़ा आनंद हुआ और उसने स्वयं ही उसके सब संस्कार किए। इस समाचार से और सब लोगों को भी बड़ा आश्चर्य हुआ और वे बालक को देखने के लिए आए तथा आपस में कहने लगे कि देखो भाई, अब आत्मदेव का कैसा भाग्य उदय हुआ है। कैसे आश्चर्य की बात है कि गौ के भी एक ऐसा दिव्य रूप बालक उत्पन्न हुआ है। दैव योग से इस गुप्त रहस्य का किसी को भी पता न लगा। आत्मदेव ने उस बालक के गौ के, उस बालक के गौ के से कान देखकर उसका नाम गोकर्ण रख दिया। अर्थात मतलब उस बालक का कान गाय की तरह था, इसलिए उस ब्राह्मण ने अपने उस बेटे का नाम गोकर्ण रख दिया। कुछ काल बीतने पर वे दोनों बालक जवान हो गए। उसमें गोकर्ण तो बड़ा पंडित और ज्ञानी हुआ, किंतु धुँधुकारी बड़ा ही दुष्ट निकला। स्नान शौच आदि ब्राह्मणों चौथित आचारों उसमें नाम भी न था और न खान पान की ही कोई परहेज था। क्रोध उसमें बहुत बड़ा चढ़ा था। वो बुरी बुरी वस्तुओं का संग्रह किया करता था। मुर्दे के हाथ से छुआया हुआ अन्न भी खा लेता था। दूसरों की चोरी करना और सब लोगों से द्वेष बढ़ाना उसका स्वभाव बन गया था। छिपे छिपे वह दूसरों के घरों में आग लगा देता, दूसरों के बालकों को खिलाने के लिए गोद में लेता और उन्हें चट से कुएँ में डाल देता। हिंसा उसे, उसने व्यसन सा हो गया था हिंसा का। हर समय वह अस्त्र शस्त्र धारण किए रहता और बेचारे अंधे और दीन दुखियों को व्यर्थ तंग करता। चांडालों से उसका विशेष प्रेम था। बस हाथ में फंदा लिए कुत्तों की टोली के साथ शिकार की टोह में घूमता रहता। वेश्याओं के जाल में फंसकर उसने अपने पिता की सारी संपत्ति नष्ट कर दी। एक दिन माता पिता को मार मार पीट कर घर के सब बर्तन भांडे उठा ले गया। इस प्रकार जब सारी संपत्ति स्वाहा हो गई, तब उसका कृपण पिता फूट फूट कर रोने लगा और बोला, इससे तो इसकी माँ का बांझ रहना ही अच्छा था। कुपुत्र तो बड़ा ही दुखदाई होता है। अब मैं कहाँ रहूँ, कहाँ जाऊँ, मेरे संकट से कौन काटेगा? हाय, मेरे ऊपर तो बड़ी विपत्ति आ पड़ी है। इस दुख के कारण अवश्य मुझे एक दिन प्राण छोड़ने पड़ेंगे। उसी समय परम ज्ञानी गोकर्ण जी वहाँ आए और उन्होंने पिता को वैराग का उपदेश करते हुए बहुत समझाया। वे बोले, पिताजी, यह संसार असार है, यह अत्यंत दुख रूप और मोह में डालने वाला है। तुम पुत्र किसका, धन किसका, स्नेहवान पुरुष रात दिन दीपक के समान जलता रहता है। सुख न तो इंद्र को है और न चक्रवर्ती राजा को ही। सुख है तो केवल विरक्त एकांत जीवी मुनि को। यह मेरा पुत्र है, इस अज्ञान अज्ञान को छोड़ दीजिए। मोह से नरक की प्राप्ति होती है, शरीर तो नष्ट होगा ही, इसलिए सब कुछ छोड़कर वन में चले जाइए। गोकर्ण के वचन सुनकर आत्मदेव वन में जाने के लिए तैयार हो गए और उनसे कहा कि बेटा, मैं वन में जाकर क्या करूँगा, मुझे विस्तार पूर्वक बताओ, मैं बड़ा मूर्ख हूँ और मुझे अब तक कर्म वेश स्नेह पाश में बंधा हुआ था अपंग की भांति, अब घर रूप अंधेरे कुएँ से, कुएँ में ही पड़ा रहा हूँ, तुम बड़े कृपालु, मुझे मेरा उद्धार करो। तो गोकर्ण ने कहा, पिताजी, ये शरीर हड्डी, मांस और रुधिर का पिंड है, इसे आप अपने, अपना मानना छोड़ दें, स्त्री पुत्रादि को अपना कभी न माने। इस प्रकार पुत्र की वाणी से प्रभावित होकर आत्मदेव ने घर छोड़ दिया और वन की यात्रा की। यद्यपि उनकी आयु उस समय साठ वर्ष की हो चुकी थी, फिर भी बुद्धि में पूरी दृढ़ता थी। वह रात दिन भगवान की सेवा पूजा करने से और नियम पूर्वक भगवत के दशम स्कंद का पाठ करने से उन्होंने उन्होंने भगवान श्री कृष्ण चंद्र को प्राप्त कर लिया। तो वो चौथा अध्याय था, फिर प्रथम पंचम अध्याय इसी में जोड़ के बताते हैं हैं। पिता के वन चले जाने पर एक दिन धुँधकारी ने अपने माता को बहुत पीटा और कहा, बता धन कहाँ रखा है, नहीं तो अभी तेरी लुआठी से मतलब जलती लकड़ी से खबर लूँगा। उसकी इस धमकी से डर कर और पुत्र के उपद्रवों से दुखी होकर वह रात्रि के समय कुएँ में जा गिरी और इसी से उसकी मृत्यु हो गई। योगनिष्ठ गोकर्ण जी तीर्थ यात्रा के लिए चले गए। उन्हें इन घटनाओं से कोई सुख दुख या नहीं होता था, क्योंकि उनका कोई मित्र नहीं, मित्र या शत्रु नहीं था। धुँधकारी पाँच वेश्याओं के साथ घर में रहने लगा। उनके लिए भोग सामग्री जुटाने की चिंता ने उसकी बुद्धि नष्ट कर दी। वह नाना प्रकार के अत्यंत क्रूर कर्म करने लगा। एक दिन उस उल्टाओं ने उससे बहुत से गहने मांगे। वह तो काम से अंधा हो रहा था, मौत की भी उसे कभी याद नहीं आती थी। बस उन्हें जुटाने के लिए वो घर से निकल पड़ा। वह जहां तहां बहुत सा धन चुरा कर घर लौट आया। तब वो उन्हें कुछ सुंदर वस्त्र और आभूषण लाकर दिए। चोरी का बहुत माल देखकर रात्रि के समय स्त्रियों ने विचार किया, यह नित्य ही चोरी करता है, इसलिए इसे किसी न किसी दिन राजा राजा अवश्य पकड़ लेंगे। राजा यह सन धन, सारा धन छीन कर इसे निश्चय ही प्राणदंड देगा। जब एक दिन इसे मरना ही है, तब हम ही धन की रक्षा के लिए गुप्त रूप से इसको क्यों न मार डालें। इसे मारकर हम इसका माल माल मत्ता लेकर जहां कहीं चली जाएँगी। ऐसा निश्चय कर उन्होंने सोए हुए धुँधकारी को रस्सियों से कस दिया और उसके गले में फांसी लगाकर उसे मारने का प्रयत्न किया। इससे जब वह जल्दी न मरा तो उन्हें बड़ी चिंता हुई। तब उन्होंने उसके मुख पर बहुत से दहकते अंगारे डाले, जिससे वह अग्नि की लपटों से बहुत छटपटा कर मर गया। उन्होंने उसके शरीर को एक गड्ढे में डालकर गाड़ दिया। सच है, स्त्रियाँ प्रायः बड़ी दुस्साही होती हैं, इनके इस कृत्य का किसी को भी पता न चला। लोगों के पूछने पर कह देती कि हमारे प्रीतम पैसे के लोभ से अब की बार कहीं दूर चले गए, इस वर्ष के अंदर लौट आएँगे। बुद्धिमान पुरुष को दुष्टा स्त्रियों का कभी विश्वास नहीं करना चाहिए। जो मूर्ख इनका विश्वास करता है उसे दुखी होना पड़ता है। इनकी वाणी तो अमृत के समान कामियों के हृदय में रसा का रस का संचार करती है, किंतु हृदय छूरे के धार के समान तीक्ष्ण होता है। भला इन स्त्रियों का कौन प्यारा। ये वे कुलटाएं धुँधकारी की सारी संपत्ति समेट कर वहां से चंपत हो गईं। उनके ऐसे न जाने कितने पति थे और धुँधकारी अपने कुकर्म के कारण भयंकर प्रेत हुआ। वह बवंडर के रूप में सर्वदा दसों दिशाओं में भटकता रहता था तथा शीत घाम से संतप्त और भूख प्यास से व्याकुल होने के कारण हा देव हा देव चिल्लाता रहता था, परंतु उसे कहीं कोई भी आश्रय नहीं मिला। कुछ काल बीतने पर गोकर्ण ने भी लोगों के मुख से धुँधकारी की मृत्यु का समाचार मिला। तब उसे अनाथ समझकर उन्होंने उसको उसी उसका गया जी में श्राद्ध किया और भी जहां जहां वे जाते उसका श्राद्ध अवश्य करते थे। इस प्रकार घूमते घूमते गोकर्ण जी अपने नगर आए और रात्रि के समय दूसरों की दृष्टि से बचकर सीधे अपने घर के आँगन में सोने के लिए पहुंचे। वहां अपने भाई को सोया देख आधी रात के समय धुँधकारी ने अपना बड़ा विकट रूप दिखाया। वह कभी भेड़ा, कभी हाथी, कभी भैंसा, कभी इंद्र और कभी अग्नि का रूप धारण करता।
अंत में मनुष्य के आकाश में, आकार में प्रकट हुआ। वे विपरीत अवस्थाएँ देखकर गोकर्ण जी ने निश्चय किया, यह कोई दुर्गति को प्राप्त हुआ जीव है। तब उन्होंने उसे धैर्यपूर्वक पूछा। गोकर्ण ने कहा, तू कौन है? रात्रि के समय ऐसे भयानक रूप क्यों दिखा रहा है? तेरी दशा कैसे हुई है? हमें बता तो सही। तू प्रेत है, पिशाच है अथवा कोई राक्षस है? सूत जी कहते हैं, गोकर्ण के इस प्रकार पूछने पर वह बार बार ज़ोर ज़ोर से रोने लगा। उसमें बोलने की शक्ति नहीं थी, इसलिए उसने केवल संकेत मात्र किया। तब गोकर्ण ने अंजलि में जल लेकर उसे अभिमंत्रित करके उस पर छिड़का। इससे उसके पापों का कुछ शमन हुआ और वह इस प्रकार कहने लगा। प्रेत बोला, मैं तुम्हारा भाई हूँ, मेरा नाम है धुँधुकारी। मैंने अपने ही दोष से अपना ब्राह्मणत्व नष्ट कर दिया। मेरे कुकर्मों की गिनती नहीं की जा सकती। मैं तो महान अज्ञान अज्ञान में चक्कर काट रहा था, इसी से मैंने लोगों की बड़ी हिंसा की। अंत में उल्टा स्त्रियों ने मुझे तड़पा तड़पा कर मार डाला। इसी से अब प्रेत योनि में पड़कर यह दुर्दशा भोग रहा हूँ। अब दैवश कर्म फल का उदय होने से मैं केवल वायु भक्षण करके जी रहा हूँ, मतलब सिर्फ़ हवा पी के रह रहा है वो। भाई तुम दयाल कर, दया के समुद्र हो, अब किसी प्रकार जल्दी मुझे इस योनि से छुड़ाओ। गोकर्ण ने धुँधुकारी की सारी बातें सुनी और तब उससे बोले कि भाई तुम मुझे इस बात का बड़ा आश्चर्य है, मैंने तुम्हारे लिए विधि पूर्वक गया जी में पिंडदान किया, फिर भी तुम प्रेतियों से मुक्ति नहीं मिली। यदि गया श्राद्ध से भी तुम्हारी मुक्ति नहीं तो इसका कौन सा उपाय है? अच्छा अब तुम सब बात खोलकर मुझे अब क्या करना चाहिए? प्रेत ने कहा, मेरी मुक्ति सैकड़ों मुक्ति सैकड़ों गया श्राद्ध करने से भी नहीं हो सकती, अब तो तुम इसका कोई और उपाय सोचो। प्रेत की यह बात सुनकर गोकर्ण को बड़ा आश्चर्य हुआ, कहने लगे, यदि सैकड़ों गया श्राद्धों से भी तुम्हारी मुक्ति नहीं हो सकती तब तो तुम्हारी मुक्ति असंभव ही है। अच्छा अभी तो तुम निर्भय होकर अपने स्थान पर रहो, मैं विचार करके तुम्हारी मुक्ति के लिए कोई उपाय करूँगा। गोकर्ण ने बहुत सारे साधु सन्यासियों से पूछा, बहुत परेशान रहने लगे, सबसे पूछने लगे। अंत में क्या हुआ, गोकर्ण ने अपने तपोबल से जब बहुत परेशान हो गए गोकर्ण ने, तब उन्होंने निश्चय किया कि इस विषय में हम सूर्य नारायण जो आज्ञा करेंगे वही करना चाहिए। तो गोकर्ण ने अपने तपोबल से सूर्य की गति रोक दी, मतलब सूर्य का रोक दिया था अपने तप के प्रभाव से। और उन्होंने स्तुति की, भगवान आप सारे संसार के राक्षस साक्षी हैं, मैं आपको नमस्कार करता हूँ, आप मुझे कृपा करके धुँधुकारी की मुक्ति का साधन बताइए। गोकर्ण की यह प्रार्थना सुनकर सूर्यदेव ने दूर से स्पष्ट शब्दों में कहा, श्रीमद् भागवत से मुक्ति हो सकती है, इसलिए तुम उसका सप्ताह पारायण करो। सूर्य का यह धर्म है वचन वहां सभी ने सुना। तब सबने यही कहा कि प्रयत्न पूर्वक यही कहो करो है, और भी यह साधन बहुत सरल है। अतः गोकर्ण जी भी तदनुसार निश्चय करके कथा सुनाने के लिए तैयार हो गए। देश और गांवों से अनेक लोग कथा सुनने के लिए आए। बहुत से लंगड़े लूले अंधे बूढ़े और मंद बुद्धि भी अपने पापों की निवृत्ति के उद्देश्य से वहां आ पहुंचे। इस प्रकार वहां इतनी भीड़ हो गई कि उसे देखकर देवताओं को भी आश्चर्य होता था। जब गोकर्ण जी व्यास गद्दी पर बैठकर कथा कहने लगे, तब वह प्रेत भी वहां आ पहुंचा और इधर उधर बैठने के लिए स्थान ढूंढने लगा। इतने में ही उसकी दृष्टि एक सीधे रखे हुए सात गांठ के बांस पर पड़ी। उसी के नीचे के छिद्र में घुसकर वह कथा सुनने के लिए बैठ गया। वायु रूप मतलब हवा के रूप में होने के कारण वह बाहर कहीं बैठ नहीं सकता था, इसलिए बांस में घुस गया। गोकर्ण जी ने एक वैष्णव ब्राह्मण को मुख्य श्रोता बनाया। प्रथम स्कंद से ही स्पष्ट स्वर में कथा सुनानी आरंभ कर दी। सायंकाल में जब कथा को विश्राम दिया गया तब एक बड़ी विचित्र बात हुई। वहां सभासदों के देखते ही देखते बांस की एक गांठ तड़ तड़ शब्द करती फट गई।
इसी प्रकार दूसरे दिन सायंकाल में दूसरी गांठ फटी और तीसरे दिन तीसरी समय फटी। इसी प्रकार सात दिन में सातों गांठों को फोड़कर धुंधकारी बारहों स्कंधों के सुनने से पवित्र होकर प्रेत योनि से मुक्त हो गया और दिव्य रूप धारण करके सबके सामने प्रकट हुआ। उसका मेघ के समान श्याम शरीर पीताम्बर और तुलसी की मालाओं से सुशोभित था तथा सिर पर मनोहर मुकुट और कानों में कमले कुंडल झिलमिला रहे थे। उसने तुरंत अपने भाई गोकर्ण को प्रणाम करके कहा, भाई तुमने कृपा करके मुझे प्रेत योनि की यातनाओं से मुक्त कर दिया। यह प्रेत पीड़ा का नाश करने वाली श्रीमद् भागवत की कथा धन्य है तथा श्री कृष्णचंद्र के धाम की प्राप्ति करने वाला इसका सप्ताह परायण भी धन्य है। जब सप्ताह परायण का योग लगता है तब सब पाप थर्रा उठते हैं कि अब यह भग, भगवत की कथा जल्दी ही हमारा अंत कर देगी। जिस प्रकार आग गीली सूखी गीली सूखी छोटी बड़ी सब तरह की लकड़ियों को जला डालती है, उसी प्रकार यह सप्ताह श्रवण मन वचन और कर्म द्वारा किए हुए नए पुराने छोटे बड़े सभी प्रकार के पापों का भस्म कर देती है। विद्वानों देवताओं की सभा में कहा है विद्वानों ने कि जो लोग इस भारतवर्ष में श्रीमद् भागवत की कथा नहीं सुनते उनका जन्म वृथा ही है। यह भागवत कथा रूप कथा रूप तीन तीर्थ संसार के कीचड़ को धोने में बड़ा ही पटु है। विद्वानों का कथन है कि जब यह हृदय में स्थित हो जाता है तब मनुष्य की मुक्ति निश्चित ही समझनी चाहिए। जिस समय धुंधकारी ये सब बातें कर रहा था, धुंधकारी ही सबको सब बता रहा था कि अब हमको मुक्ति मिल गई, भागवत के बारे में, भागवत के महात्मा बता रहा था। उस समय बैकुंठवासी पार्षदों के सहित एक विमान उतरा, उससे सब ओर मंडलाकार प्रकाश फैल गया। सब लोगों के सामने ही धुंधकारी उस विमान पर चढ़ गया। तब उस विमान पर आए हुए पार्षदों को देखकर उनसे गोकर्ण ने ये बात कही। गोकर्ण ने पूछा, भगवान के प्रिय पार्षदों, यहाँ हमारे अनेक शुद्ध हृदय श्रोतागण हैं, उन सब के लिए आप लोग एक साथ बहुत से विमान क्यों नहीं लाए? हम देखते हैं कि यहाँ सभी ने समान रूप से कथा सुनी है, फिर फल में इस प्रकार का भेद क्यों हुआ, यह बताइए। भगवान के सेवकों ने कहा, हे मानद, इस फल भेद का कारण इसके श्रवण का भेद है। यह ठीक है कि श्रवण तो सबने समान रूप से किया है, किंतु इसके जैसा मनन नहीं किया। इसी से एक साथ भजन करने पर भी उसके फल में भेद रहता है। इस प्रेत ने सात दिनों तक निराहार रहकर श्रवण किया था तथा सुने हुए विषय का स्थिर स्थिर चित्त से यह खूब मनन निधिध्यासन भी करता रहता था। जो ज्ञान दृढ़ नहीं होता वह व्यर्थ हो जाता है। इसी प्रकार ध्यान न देने से श्रवण का संदेह से मंत्र का और चित्त के इधर उधर भटकते रहने से जप का भी कोई फल नहीं होता है। यदि ये श्रोता फिर से श्रीमद् भागवत की कथा सुने तो निश्चय ही सबको वैकुंठ की प्राप्ति होगी। और गोकर्ण जी, आपको तो भगवान स्वयं आकर गोला गो, गोलोक धाम में ले जाएँगे। यो यो कहकर वे सब पार्षद हरि कीर्तन करते हुए वैकुंठ लोक को चले गए, उसको लेकर धुंधकारी को लोक लेकर। फिर सावन के महीने और गोकर्ण जी को जमीन पर छोड़ दिया, यही करते करने रहने के लिए भागवत का कथा का। तो श्रावण मास में, सावन के महीने में गोकर्ण जी ने फिर उसी प्रकार सप्ताह क्रम से कथा कही और उन श्रोताओं ने फिर सुना। नारद जी, इस कथा की समाप्ति पर जो कुछ हुआ वह सुनिए। वहां भक्तों से भरे विमानों के साथ भगवान प्रकट हुए। सब ओर से खूब जय जयकार और नमस्कार की ध्वनियां होने लगी। भगवान स्वयं हर्षित होकर अपने पांचजन्य शंख की ध्वनि करने लगे और उन्होंने गोकर्ण को हृदय से लगाकर अपने अपने ही समान बना लिया।
उन्होंने क्षण भर में ही अन्य सब श्रोताओं को भी मेघ के समान श्याम वर्ण, रेशमी पीताम्बरधारी तथा किरीट और कुंडल आदि से विभूषित कर दिया। उस गाँव में कुत्ते और चांडाल पर्यंत जितने भी जीव थे, वे सभी गोकर्ण जी की कृपा से विमानों पर चढ़ा दिए गए तथा जहाँ योगी जन जाते हैं, उस भगवत धाम में वे भेज दिए गए। इस प्रकार भगवत वत्सल भगवान श्री कृष्ण कथा श्रवण से प्रसन्न होकर गोकर्ण जी को साथ ले गए अपने और ग्वाल बालों के प्रिय गोलोक धाम में चले गए। पूर्व काल में जैसे अयोध्यावासी भगवान श्री राम के साथ साकेत धाम सिधारे थे, उसी प्रकार भगवान श्री कृष्ण उन सबको योगी दुर्लभ गोलोक धाम को ले गए, जिस लोक में सूर्य, चंद्रमा और सिद्धों की भी कभी गति कभी गति नहीं हो सकती, उसमें वे श्रीमद् भागवत श्रवण करने से चले गए। नारद जी, यह कथा बड़ी ही पवित्र है। एक एक बार श्रवण से ही समस्त पाप राशि का भस्म कर देती है और यदि इसका श्राद्ध के समय पाठ किया जाए तो इसे इससे पितृगण को भी बड़ी तृप्ति होती है और नित्य पाठ करने से मोक्ष की प्राप्ति होती है। जिस गति को लोग वायु, जल या पत्ते खाकर शरीर सुखाने से, बहुत काल तक घोर तपस्या करने से और योगाभ्यास से भी नहीं पा सकते, उसे वह सप्ताह श्रवण सहज में ही प्राप्त कर लेते हैं। तो ये थी इसकी महात्म्य की। तो ऐसे ही करके अलग अलग लोगों की कहानियाँ हैं और ये नारद जी को सुनाया उसने शौनक जी ने। अब इसके बाद छठा अध्याय शुरू होगा, वो हम कल बताएँगे।
जिसने हरि के नाम पर, जिसने हरि के नाम पर तन मन और धन लुटा दिया। मारे श्याम ने उसको हमारे श्याम ने आवागमन छुड़ा दिया। हरि के नाम पर तन मन और धन लुटा दिया। ने विष को पी लिया नंद नंदन के नाम पर। मीरा ने विष को पी लिया नंद नंदन के नाम पर। देखो तो लीला श्याम की, देखो तो लीला श्याम की। विष को अमृत बना दिया जिसने हरि के नाम पर, जिसने धन लुटा दिया उसको हमारे श्याम ने आवागमन छुड़ा दिया। ध्रुव ने तज दिया जाकर के वन में तप किया। जुद ध्रुव ने तज दिया जाकर के वन में तप किया, उसको हमारे श्याम ने, को हमारे श्याम ने आवागमन छुड़ा दिया। जिसने हरि के नाम पर तन मन और धन लुटा दिया, उसको हमारे श्याम ने आवागमन छुड़ा दिया। से सूत्र को चीर कर सिंह जी आए मोर ध्वज, आरी से सूत्र को चीर कर सिंह जी आए मोर ध्वज। श्याम की फिर सो तो लीला श्याम की, फिर से उन्हें जिला दिया। जिसने हरि के नाम पर तन मन और धन लुटा दिया, उसको हमारा।